हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breakingnews 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। बड़ी खबर, बिहार में गरज के साथ गिरेगी बिजली, उत्तर बिहार के 19 जिलों में अलर्ट, 60 किलोमीटर रफ्तार से चलेगी हवाएं। जी हां, दक्षिण बिहार में गर्मी और उत्तर बिहार में आकाशीय बिजली ने मुश्किल बढ़ा दी है। मौसम विभाग ने उत्तर बिहार के एक दो स्थानों पर गरज के साथ आकाशीय बिजली गिरने को लेकर अलर्ट किया है। इस दौरान हल्के से मध्यम बारिश का भी अलर्ट किया गया है। दक्षिण पूर्व बिहार के बांका, भागलपुर, दक्षिण पश्चिम बिहार के कैमूर, रोहतास और औरंगाबाद में एक दो स्थानों पर 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटे के रफ्तार से हवा चलने का अलर्ट किया है। ऐसे में लोगों को 24 घंटे तक प्राकृतिक आपदा से बचने के लिए पूरी तरह से सावधान किया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य में मौसम का अलर्ट किया गया है। उत्तर बिहार के 19 जिलों पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया और कटिहार में हल्की से मध्यम बारिश को लेकर अलर्ट है। वहीं उत्तरी भागों के कुछ स्थानों दक्षिणी पूर्व के बांका, भागलपुर और दक्षिण पश्चिम के कैमूर, रोहतास और औरंगाबाद में लोगों को अलर्ट किया गया है। कहा गया है कि जब तेज रफ्तार में हवा चले तो सावधान हो जाए, बिजली कड़कने के दौरान भी घरों में रहे। बड़ी खबर, बिहार बोर्ड लेगा 60 लाख छात्रों का फिंगरप्रिंट, स्कूलों में लगेगी बायोमेट्रिक मशीन, अब परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे मुन्ना भाई। जी हाँ, राज्य के 60 लाख से अधिक विद्यार्थियों का बिहार बोर्ड फिंगरप्रिंट लेगा। नौवीं से बारहवीं तक के छात्र और छात्राओं का फिंगरप्रिंट लिया जाएगा। यह बातें बिहार बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर ने कही है। मीडिया से बातचीत के दौरान आनंद किशोर ने बताया कि नौवीं और ग्यारहवीं में रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म भरवाने के समय और मैट्रिक और इंटर परीक्षा फॉर्म भरवाते समय फिंगरप्रिंट लिया जाएगा। इसके लिए राज्य भर के सभी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में बायोमेट्रिक मशीनें लगेगी। उन्होंने आगे कहा कि मैट्रिक और इंटर परीक्षा में आप भी मुन्ना भाई पकड़े जाते हैं, इसका हमें नामो निशान मिटाना है। परीक्षा प्रणाली को इतना मजबूत कर दिया जाएगा कि फर्जी छात्र परीक्षा में शामिल ही नहीं हो पाएंगे। अगली बड़ी खबर, नए सत्र में पहले से आठवीं तक के बच्चों को दी जाएगी पौने दो करोड़ किताबें। मई के पहले हफ्ते में छात्रों के खाते में आएंगे 416 करोड़। जी हाँ, राज्य के सरकारी तथा सरकारी सहायता प्राप्त प्रारंभिक स्कूलों में कक्षा एक से आठवीं तक के बढ़ने वाले बच्चों को नए शैक्षणिक सत्र 2022-23 की किताबें शीघ्र उपलब्ध कराने की तैयारी आरंभ हो गई है। Bihar state text book publishing corporation limited ने एम पैनल मुद्रकों को बच्चों की पाठ्यपुस्तक शीघ्र प्रकाशित कर उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। साथ ही छह से चौदह साल के बच्चों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा कानून के तहत किताबें मुहैया कराने की योजना के तहत इन बच्चों को किताब क्रय की राशि शीघ्र ही उनके खाते में भेजने की तैयारी भी आरंभ हो गई है।
अगली बड़ी खबर, बिहार में बिजली चोरी को रोकने के लिए बिहार सरकार का बड़ा कदम, एसटीएफ करेगी जांच। जी हां, सरकार ने बिहार में बिजली चोरी रोकने के लिए विशेष तैयारी की है। ऊर्जा विभाग एक विशेष रणनीति भी तैयार कर रही है। इसके लिए विभाग में एसटीएफ का एक ग्रुप बनाया गया है। इस गठन की तैयारी राज्य के बीस सर्किल में किया जाएगा। यह टीम उस इलाके पर धावा बोलेगी जहां से बिजली चोरी की ज्यादा शिकायतें पाई जाएगी। ऊर्जा विभाग के मुताबिक बिजली कंपनी ने 2020-21 में सत्रह हजार आठ सौ इक्यासी करोड़ की बिजली की खरीदारी की है। इसमें से पच्चीस फीसदी यानी कि तियालीस सौ पंचानवे करोड़ रुपए की बिजली चोरी की गई है। बिजली कंपनी के अनुसार उपभोक्ताओं की संख्या एक करोड़ सत्तर लाख तक है। अगली बड़ी खबर, लोगों को महंगाई का एक और झटका, जानिए कितने रुपए महंगा हुआ एलपीजी सिलेंडर। जी हाँ, पहले से ही महंगाई की मार झेल रहे लोगों को मई महीने के पहले दिन महंगाई का एक और झटका लगा है। तेल कंपनियों ने कमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम में एक सौ दो दशमलव पचास रुपये का इजाफा कर दिया है। हालांकि राहत की बात है कि घरेलू गैस सिलेंडर की कीमतों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। इससे पहले एक अप्रैल को भी एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में बढ़ोतरी की गई थी। अगली बड़ी खबर, बिजली संकट पर सरकार का बड़ा फैसला, पावर स्टेशन तक जल्द कोयला पहुंचाने के लिए छह सौ सत्तावन पैसेंजर ट्रेनें होंगी रद्द। जी हां, कोयले की कमी के कारण देश में जारी बिजली संकट के बीच केंद्र सरकार ने बड़ा फैसला किया है। कोयले की रेक जल्द पहुंच सके इसके लिए सरकार ने छह सौ सत्तावन पैसेंजर ट्रेनों को रद्द करने का निर्णय लिया है। बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश समेत कई राज्यों के लोगों को भारी बिजली संकट का सामना करना पड़ रहा है। यूपी में बिजली आपूर्ति को सामान्य बनाए रखने में मदद के लिए केंद्र सरकार ने छह सौ सत्तावन पैसेंजर ट्रेनों को रद्द करने का फैसला किया है ताकि थर्मल पावर स्टेशन तक कोयला लदी मालगाड़ी समय से पहुंच सके। आपको बता दें कि कोयले की कमी के कारण देश के तेरह राज्यों को बिजली संकट का सामना करना पड़ रहा है। अगली बड़ी खबर, बिहार में मई में सामान्य से अधिक बारिश के आसार, विभाग ने जारी किया महीने भर का पूर्वानुमान। जी हां, मौसम विभाग ने पूरे मई के लिए मौसम पूर्वानुमान जारी किया है। इसके मुताबिक इस माह सामान्य से अधिक बारिश होगी, अधिकतम तापमान सामान्य के आसपास रहेगा, वहीं न्यूनतम तापमान काफी बढ़ा हुआ रहेगा। दूसरी ओर आगामी 48 घंटे तक उत्तरी और पूर्वी बिहार के 40 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की हवा के साथ हल्के से मध्यम बारिश के आसार है। मध्य और दक्षिणी बिहार में भी 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पुरवैया चलने के पूर्वानुमान है। अगली बड़ी खबर, चौथी लहर की आहट के बीच कॉन्ट्रैक्ट पर काम करने वाले 12,000 हेल्थ वर्कर्स को मिलेगा अब ईपीएफ का लाभ। कोरोना की चौथी लहर के बीच बिहार सरकार ने हेल्थ वर्कर्स को एक बड़ा तोहफा दिया है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत राज्य स्तर से लेकर स्वास्थ्य उपकेंद्र स्तर तक संविदागत कर्मियों का भी ईपीएफ कटेगा। कैबिनेट ने इस पर अपनी मुहर लगा दिया है। इसके मुताबिक जिनका मानदेय पंद्रह हजार से अधिक है, ऐसे कर्मियों को ईपीएफ योजना में शामिल किया जाएगा। कैबिनेट के इस फैसले से बिहार में करीब बारह हजार कर्मियों को लाभ पहुंचेगा।
अगली बड़ी खबर, पटना वीमेंस कॉलेज में नामांकन के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू, जान लीजिए हर जरूरी बात। जी हाँ, पटना के प्रतिष्ठित शिक्षण संस्थानों में पटना वीमेंस कॉलेज का नाम भी है। इस कॉलेज का लोकेशन बेहद सुविधाजनक और कैंपस बेहद खूबसूरत है। अनुशासन और पढ़ाई के मामले में भी यह बेहतर है। इस कॉलेज में सत्र 2022-23 में नामांकन के लिए होने वाली प्रवेश परीक्षा के लिए रविवार से ऑनलाइन आवेदन शुरू किए गए हैं। छात्राएं पूरी जानकारी कॉलेज की आधिकारिक website W W dot Patna women's college dot in से हासिल कर सकती है। आपको बता दें कि प्रवेश परीक्षा के अंक के आधार पर मेगा सूची तैयार की जाएगी। अगली बड़ी खबर, रुड़की आईआईटी और पटना एनआईटी की टीम करेगी बिहार के भागलपुर में पुल गिरने की जांच। जी हां, सात वर्षों से बन रहे अगवानी घाट पुल के सुपर स्ट्रक्चर ढह जाने की जांच कराई जाएगी। भागलपुर के सुल्तानगंज में गंगा नदी पर 1710 करोड़ की लागत से बन रहे इस पुल के पाया संख्या चार, पाँच व छह तथा इसके छब्बीस स्लैब को उस वक्त नुकसान हुआ जब शनिवार के सुबह सुबह तेज आंधी आई। पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने कहा कि आईआईटी रुड़की व पटना एनआईटी की टीम संयुक्त रूप से यह जांच करेगी कि पुल किन वजह से ध्वस्त हुआ है। अगर निर्माण में लापरवाही सामने आती है तो हर हाल में इसके लिए दोषी पर कार्रवाई होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के मिड डे मील के मेन्यू में किया गया बदलाव, अब सलाद की जगह छात्रों को मिलेगा पुलाव। जी हाँ, सरकारी और सरकारी सहायता प्राप्त प्रारंभिक विद्यालयों में मध्याह्न भोजन के मेनू से हरा सलाद हटा दिया गया है। शुक्रवार के मेनू में पहली बार पुलाव, काबुली चना, लाल चना का छोला, हरा सलाद, एक अंडा या मौसमी फल शामिल था, लेकिन अब इसमें से सलाद हटा दिया गया है। इसका कारण यह है कि हरा सलाद काटे जाने के तुरंत बाद यदि उपयोग में नहीं लाया गया तो कटा सलाद विशेषकर गर्मी के मौसम में गंधयुक्त होकर खाने योग्य नहीं रह पाता है। फलस्वरूप संक्रमण होने की संभावना बढ़ जाती है। इसे देखते हुए इस मेनू से अलग करने का निर्णय लिया गया है, लेकिन सलाद को मेनू से अलग करने से पोषक तत्व की कमी की भरपाई का ख्याल भी रखा गया है। हरा सलाद हटाकर उसके स्थान पर पुलाव में हरी सब्जी मिलाकर दिए जाने का निर्णय लिया गया है। बड़ी खबर, बिहार में अब गाय पालने वालों को मिलेगी सरकारी मदद, राज्य में लागू होगा मध्य प्रदेश का मॉडल। जी हाँ, मध्य प्रदेश की तर्ज पर बिहार में भी देसी गायों को संरक्षण दिया जाएगा। बात आगे बढ़ी है, अभी बिहार सरकार मध्य प्रदेश मॉडल का अध्ययन करा रही है। सारे तथ्य पर विचार के बाद गायों के संरक्षण का कोई आदर्श मॉडल अपनाया जाएगा। इसके लिए गौशालाओं के साथ निजी गौपालकों को भी प्रोत्साहित करने की तैयारी है। इस संबंध में उप मुख्यमंत्री एवं पशु एवं मत्स्य संसाधन मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने प्रदेश के सभी गौशालाओं के अध्यक्ष और सचिवों की बैठक बुलाई है। बिहार के अभी तैंतीस जिलों में छियासी सरकारी गौशालाएं हैं, सबका विस्तृत ब्यौरा मांगा गया है। साथ ही गौशालाओं की भूमि, उसकी स्थिति एवं पशुओं की संख्या आदि की जानकारी मांगी गई है।
अगली बड़ी खबर, तेज प्रताप के जनशक्ति यात्रा के पहले दिन दलित के घर खाई नमक रोटी, लालू के लाल के अभियान से आरजेडी ने बनाई दूरी। जी हाँ, राष्ट्रीय जनता दल से इस्तीफा देने की घोषणा कर चुके पार्टी प्रमुख लालू प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने रविवार को किसानों और मजदूरों से जुड़ने के लिए अपनी पूर्व घोषित जनशक्ति यात्रा शुरू की। तेज प्रताप यादव ने यह यात्रा जनशक्ति परिषद के बैनर तले शुरू की। इसके तहत उन्होंने पटना जिला स्थित कराई गाँव में जनशक्ति परिषद की जनसभा के साथ अपनी जनशक्ति यात्रा का आरंभ किया। इस दौरान उन्होंने किसानों को सम्मानित किया। उन्होंने बिहाटा स्थित मधुकुमार दलित बस्ती पहुंचकर गरीबों के बीच कपड़े बांटे व उनका हालचाल जाना तथा एक दलित के घर भी नमक, मिर्च व रोटी खाई। तेज प्रताप की इस यात्रा को कई लोग आरजेडी से अलग होने की तरफ एक और कदम मान रहे हैं। खास बात यह है कि लालू के लाल के इस यात्रा को आरजेडी का समर्थन मिलता ही नहीं दिख रहा है। अगली बड़ी खबर, बिहार सिटी बीएड 2022 में पाँच दिनों में पच्चीस हजार अभ्यर्थियों ने कराया है रजिस्ट्रेशन। जी राज्य के बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए संयुक्त प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। पाँच दिनों में पच्चीस हजार अभ्यर्थियों ने पंजीयन कराया है। वहीं लगभग तेरह हजार से अधिक अभ्यर्थियों ने शुल्क जमा भी कर दिया है। अभी छात्रों के पास आवेदन के लिए बीस दिनों का समय बचा हुआ है। हालांकि मगध विश्वविद्यालय की ओर से अभी तक सत्र दो हजार अठारह इक्कीस के स्नातकों के छात्रों की परीक्षा नहीं कराने की वजह से वैसे छात्र छात्राएं जो बीएड करना चाहते हैं वे आवेदन से वंचित रह जाएंगे। और अंत की बड़ी खबर, बिहार के आठ हजार सड़सठ पंचायत भवनों में गार्ड व सफाई कर्मियों की होगी भर्ती। जी हाँ, पंचायत सरकार भवनों में सफाई कर्मी और गार्ड की तैनाती की जाएगी ताकि भवन और उनमें रखे वस्तु आदि की रक्षा हो सके। साथ ही भवन की साफ सफाई नियमित रूप से होती रहे, इसको लेकर पंचायती राज विभाग प्रस्ताव तैयार कर रहा है। आपको बता दें कि संविदा पर इनकी नियुक्ति की जाएगी। आपके अनुसार बिहार में बिजली चोरी रोकने के लिए बिहार सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।